हेलो फ्रेंड्स, हम डिस्कस कर रहे हैं कि when the goods of the principal are directly sent to premises of the job workers, whether ITC can be taken by the said principal. Question ये है कि जब कई बार क्या होता है, JOB WORKER है वो अपने डायरेक्टली अपनी प्रीमिजेज के ऊपर आइटम मंगवा लेते हैं, जो मटेरियल होता है जिसका, जिसके ऊपर जॉब वर्क करना है, तो वो डायरेक्टली प्रिंसिपल है वो जॉब वर्क की प्रीमिजेज के ऊपर भिजवा देते हैं। तो उस कंडीशन में क्या आईटीसी जॉब वर्क को मिलेगा या प्रिंसिपल डीलर है उसको मिलेगा? तो इस क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करते हैं। मैं अपनी ओपिनियन देता हूँ, अगर आपको कोई डिफरेंट ओपिनियन आपकी लगे तो आप प्लीज़ कमेंट्स में डालकर आप, आप भी बताना अपनी ओपिनियन है जो। इसका आंसर देखने के लिए हमें सेक्शन 19(2, 19(2 देखना पड़ेगा। 19(2 क्या कहते हैं? Principal shall be, shall be entitled to take credit. 19(2 है वो सपोर्ट करता है कि अगर प्रिंसिपल डायरेक्टली जॉब वर्कर के यहाँ पर उसकी प्रीमिजेज के ऊपर रॉ मटेरियल भिजवा देता है या मटेरियल भिजवाते है, भिजवा देता है जिसके ऊपर जॉब वर्क करना हो, तो उस कंडीशन के अंदर एज पर 19(2 सेक्शन प्रिंसिपल है उसका आईटीसी लेने के लिए या इनपुट लेने के लिए एलिजिबल है। कंडीशन क्या है कि जो इनवॉइस है वो एज पर सेक्शन 31 होनी चाहिए। The principal should avail the ITC, ठीक है, प्रॉपर इनवॉइस होना चाहिए एज पर सेक्शन 31 के अंदर जो मेंशन किया हुआ है, जब गुड्स जॉब वर्क करके यहाँ पर डिलीवर कर दिया जाता है। तो कंक्लूजन के अंदर ये आता है कि अगर मान लो कोई सप्लायर प्रिंसिपल के यहाँ पर उसकी प्रीमिजेज के अंदर पहले गुड्स सप्लाई कर, करने की बजाय डायरेक्टली जॉब वर्कर के यहाँ पर गुड्स सप्लाई कर देता है जॉब वर्क करने के लिए, जो प्रिंसिपल के बिहाफ पर जॉब वर्क करेगा उस कंडीशन में प्रिंसिपल उस मटेरियल का आईटीसी लेने के लिए एलिजिबल है। कंडीशन यही है कि उसके पास प्रॉपर इनवॉइस होना चाहिए एज पर सेक्शन 31। तो ये मेरी ओपिनियन है, बाकी आपकी कोई डिफरेंट ओपिनियन है तो प्लीज़ आप कमेंट्स में डालिए, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you very much.